हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल avi tutor में। दोस्तों, DELHI POLICE CONSTABLE का 14 दिसंबर का 2nd shift का आपका एग्जाम समाप्त हो चुका है और इस शिफ्ट में आपके जितने भी जीके, जीएस, कंप्यूटर और रीजनिंग के क्वेश्चन आए हैं इस वीडियो में मैं आपको कवर कराऊंगा। दोस्तों, हम आपको 100% रियल क्वेश्चन कराते हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन करें ताकि आपको हर एक वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो स्टार्ट करते हैं, क्या क्या क्वेश्चन आपके पूछे गए। एक क्वेश्चन था, हाल ही में मानवाधिकार को समर्पित विश्व का पहला टीवी चैनल कहां पर आरंभ हुआ है? तो दोस्तों, अभी लंदन में मानवाधिकार को समर्पित विश्व का पहला टीवी चैनल आरंभ हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय युवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट डे वाले क्वेश्चन आपके हर शिफ्ट में आ रहे हैं 2 से 3, तो आप इंपॉर्टेंट डे वाले क्वेश्चन अच्छे से पढ़कर जाएं। राष्ट्रीय युवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? 12 जनवरी को यह मनाया जाता है। एक क्वेश्चन था, हाल ही में 2019 भागीदारी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो दोस्तों 2019 भागीदारी शिखर सम्मेलन जो आयोजित किया गया था वो किया गया था आपका मुंबई में। मुंबई आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में किसे फेसबुक इंडिया का उपाध्यक्ष और एमडी का कार्यभार सौंपा गया है? तो दोस्तों अभी सलील मेहता को फेसबुक इंडिया का उपाध्यक्ष और एमडी का कार्यभार सौंपा गया है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सलील मेहता। एक क्वेश्चन था, कौन सा द्वीप इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है? तो जावा जो द्वीप है इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है। आपका राइट आंसर हो जाएगा जावा। एक क्वेश्चन था, हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजधानी कौन सी है? तो धर्मशाला है हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजधानी। नेक्स्ट है, किस देश में सुल्तान अजलन शाह टूर्नामेंट 2019 जीता है? तो दोस्तों अभी दक्षिण कोरिया ने 2019 जो अजलन शाह हॉकी टूर्नामेंट है वो जीता है। राइट आंसर हो जाएगा आपका दक्षिण कोरिया। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को ऑन कर लें। आप हमारे चैनल पर ऑल गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर सकते हैं, विद ट्रिक्स हम आपको पढ़ाते हैं, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट है, डक किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों डक है आपकी क्रिकेट से संबंधित। जो खिलाड़ी जीरो पर आउट हो जाता है उसको डक बोलते हैं, ये आपका क्रिकेट से संबंधित है। स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपके 2 से 3 क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं, तो आप स्पोर्ट्स पर भी अच्छे से ध्यान देकर जाएं। एक क्वेश्चन था मैथ का, एक व्यक्ति अपनी मासिक आय का 17% बचत बचत करता है, यदि उसका खर्च 4,980 रुपये है तो उसकी मासिक आय कितनी होगी? तो 17% बचत करता है तो खर्च कितना करता है? 83%, और उसका खर्च दे रखा है तो 4,980 दे रखा है, इसका हम परसेंटेज में निकाल लेंगे। 83% वो खर्च कर देता है तो खर्च दे रखा है, इससे हम परसेंटेज निकाल लेंगे, तो ये कट जाएगा आपका 60 बार, तो यानी 6000 उसका मासिक आय थी। आपका राइट आंसर हो जाएगा 6000 में से इतना वो खर्च कर देता है और इतना परसेंटेज वो बचा लेता है। तो इस टाइप से आपको एक क्वेश्चन सोल्व करना था। एक क्वेश्चन था, वन इंडिया गर्ल की पुस्तक किसने लिखी है? तो वन इंडिया गर्ल पुस्तक लिखी आपकी चेतन भगत ने। आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों बुक्स एंड ऑथर से भी आपके 2 से 3 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आप इन पर भी अच्छे से ध्यान देकर जाएं, पढ़कर जाएं। एक क्वेश्चन था, गैस का घनत्व मापा जाता है, तो गैस का घनत्व किससे मापा जाता है? मैनोमीटर से नापा जाता है। आपका राइट आंसर हो जाएगा मैनोमीटर। एक क्वेश्चन था, मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम कब आया था? तो मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम आया था आपका 1909 में। आपका राइट आंसर हो जाएगा 1909। एक क्वेश्चन था, आंध्र प्रदेश का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो आंध्र प्रदेश का राष्ट्रीय पशु है आपका काला हिरन। ऑप्शन में दे रखा था, अगर आपने टिक किया होगा काले हिरन पे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अजय ने साइकिल को 15% हानि पर 680 में बेचा, तो साइकिल का क्रय मूल्य बताना था। 15% की हानि तो 85% का उसको लाभ हुआ है, तो 680 का 85% हम निकाल लेंगे गुणा 100, तो इससे जब हम काटेंगे 5 से, इस तरह बार ये 136 बार और ये 8 बार कट जाएगा, यानी 800 रुपये उसका क्रय मूल्य था। राइट आंसर हो जाएगा आपका 800 रुपये। एक क्वेश्चन था, किस भारतीय को हेल्थ केयर अवार्ड प्रदान किया गया? तो दोस्तों अभी आचार्य बालकृष्ण को हेल्थ केयर अवार्ड प्रदान किया गया। आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में दे रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2 से 3 बार आपके रिपीट हो चुका है DELHI POLICE CONSTABLE की भर्ती में। तो पुष्कर मेला है दोस्तों आपका अजमेर का। आपका राइट आंसर हो जाएगा अजमेर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत का तीसरा सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? तो बैंक ऑफ बड़ौदा यानी बीओबी आपका भारत का तीसरा सबसे बड़ा बैंक है। आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लड़ाकू विमान में उड़ान भरने वाले पहले भारतीय राष्ट्रपति कौन थे? तो लड़ाकू विमान में पहली बार उड़ान भरने वाले जो राष्ट्रपति थे भारतीय एपीजे अब्दुल कलाम थे, उन्होंने पहली बार लड़ाकू विमान में उड़ान भरी थी। एक क्वेश्चन था, हाल ही में स्वास्थ्य सेवा परियोजना के लिए विश्व बैंक ने किस राज्य को 2200 करोड़ रुपए का ऋण प्रदान किया है? तो दोस्तों अभी विश्व बैंक ने आंध्र प्रदेश को स्वास्थ्य सेवा परियोजना के लिए 2200 करोड़ रुपए का ऋण प्रदान किया है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। एक क्वेश्चन था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री किसान धन योजना का शुभारंभ कहाँ किया? तो रांची में किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री किसान योजना का शुभारंभ। एक क्वेश्चन आया था, घन कोण का मात्रक क्या है? तो घन कोण का मात्रक है दोस्तों आपका स्टेरेडियन। आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है और आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन करें ताकि आपको DELHI POLICE CONSTABLE की हर एक शिफ्ट का एनालिसिस टाइम टू टाइम देखने को मिले।
एक क्वेश्चन था, भारतीय सेना में कितने कमांडर्स होते हैं? तो भारतीय सेना में जो कमांडर होते हैं सात होते हैं। आपका राइट आंसर हो जाएगा सात। नेक्स्ट क्वेश्चन था एक मैथ का, रुपये एक सौ दस की लागत वाली एक वस्तु एक सौ चार पॉइंट पाँच रुपये में बेची, उस पर कितनी छूट की पेशकश की गई थी? तो कोई एक सौ दस रुपये की लागत वाली एक सौ चार में बेच दी गई, यानी पाँच पॉइंट पाँच का बच गए, और कितने में से एक सौ दस में से परसेंटेज निकाल लिए है तो एक जीरो लगा देंगे, यहाँ पर हट जाएगी, पॉइंट हट जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कट गई, ग्यारह से पाँच पर काटेंगे तो पाँच प्रतिशत, यानी पाँच परसेंट की उसकी छूट पेश की, की गई। आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन था, भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट किस स्थान से लॉन्च किया गया था? तो सोवियत संघ से लॉन्च किया गया था भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट। एक क्वेश्चन आया था दोस्तों, उन्नीस सौ छियालीस में गठित अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की? तो उन्नीस सौ छियालीस में गठित अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता की जवाहरलाल नेहरू ने। आपका राइट आंसर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। एक क्वेश्चन आया था मैथ का, एक विद्यार्थी एक विद्यालय में सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी लड़कियां हैं, लड़कों की संख्या पाँच सौ दस है, तो स्कूल में कितने विद्यार्थी हैं? तो सत्तर प्रतिशत लड़कियां हैं, तो बाकी कितने बच गए? तीस परसेंट आपके लड़के बच गए। और टोटल कितने हैं लड़कों की संख्या पाँच सौ दस, तो पाँच सौ दस बटे तीस गुणा सौ परसेंटेज निकाल लेंगे। यहाँ से एक जीरो से एक जीरो कट गई, तीन से कट जाएगा आपका एक सौ सत्तर बार, तो सत्रह सौ बच्चे हैं कुल स्कूल में। आपका राइट आंसर हो जाएगा सत्रह सौ। I think आपको समझ में आ गया होगा कि सॉल्यूशन हमें कैसे करना था। दोस्तों अगर आप लाइन टू लाइन पढ़ोगे तो सभी का आंसर दे पाओगे, अच्छे से सोल्व कर पाओगे आपके जो भी क्वेश्चन आए हैं मैथ के। एक क्वेश्चन है, बक्सर के युद्ध में के समय दिल्ली का शासक कौन था? तो बक्सर के समय दिल्ली का जो शासक था वो था शाह आलम द्वितीय। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा शाह आलम द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, पहला कॉमनवेल्थ गेम्स कब आयोजित किया गया था? तो दोस्तों पहला कॉमनवेल्थ गेम आयोजित किया गया था आपका उन्नीस सौ तीस में, नाइनटीन थर्टी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किसी संख्या का तीस प्रतिशत बारह पॉइंट छः है तो वह संख्या ज्ञात कीजिए कौन सी है। तो बारह पॉइंट छः है, तीस प्रतिशत और गुणा सौ, पॉइंट हटाने के लिए हम एक जीरो लगा देंगे, दो जीरो से दो जीरो कट गई और इससे कट गया फोर्टी टू टाइम्स। इस टाइप से आपको एक क्वेश्चन सोल्व करना था, बयालीस आपका राइट आंसर था। तीस प्रतिशत बारह पॉइंट छः का निकाल लेंगे हम तो बयालीस आपका संख्या आ जाएगी। तो दोस्तों ये थे आपके DELHI POLICE CONSTABLE की जो 2nd shift हुई है उसके हमारे पास जो भी आपके जीके, जीएस, मैथ, रीजनिंग के क्वेश्चन आए हैं इस वीडियो में मैंने आपको कवर कराए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें जो भी आपके फ्रेंड हैं DELHI POLICE CONSTABLE का एग्जाम देने वाले हैं, नेक्स्ट डे या नेक्स्ट शिफ्ट में जो भी देने वाले हैं सभी को शेयर जरूर करें ताकि उनको भी पता चल सके कि किस टाइप के आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और आप बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखा करें वीडियो, हो सकता है यहाँ से आपके दो से तीन क्वेश्चन नेक्स्ट शिफ्ट में आ जाए।
और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो avi tutor चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लें, ताकि आपको हर एक वीडियोस का नोटिफिकेशन, हर एक शिफ्ट के एनालिसिस का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है मैंने, वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है eight nine two double three eight nine eight nine three. तो आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन वगैरह होते हैं तो आप पूछ सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप में। और दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी आपको avi tutor के नाम से पेज मिल जाएगा, वहाँ पर हमें फॉलो कर लीजिए, क्योंकि आपकी जो डेली की अपडेट्स होती है वहाँ पर मैं डालता रहता हूँ। कोई क्वेश्चन वगैरह होता है, कोई क्वेरी होती है तो आप इंस्टाग्राम पर और व्हाट्सएप पर भी पूछ सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई शिफ्ट के एनालिसिस के साथ। Bye, take care.